चित्रकूट तीर्थयात्रियों के लिए एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल है। बुंदेलखंड क्षेत्र में स्थित यह सांस्कृतिक, धार्मिक, ऐतिहासिक और पुरातात्विक महत्व का है। इस क्षेत्र में कई पर्यटक आकर्षण हैं जो देखने लायक हैं। हर साल बहुत से तीर्थयात्री यहाँ पर आते हैं। इस स्थान की अपनी सुंदरता है और इसके धार्मिक महत्व के कारण लोग इस स्थान पर आते हैं। आइए आपको बताते हैं chitrakootdham के पांच पर्यटक स्थल जहां पर आपको जरूर जाना चाहिए। पहला स्थान कामदगिरि एक जंगली पहाड़ी है जिसके चारों तरफ कई हिंदू मंदिर हैं और इसे चित्रकूट का दिल कहा जाता है। तीर्थयात्री इस विश्वास के साथ इस पहाड़ी के चारों ओर परिक्रमा करते हैं कि उनके सभी दुख समाप्त हो जाएंगे और ऐसा करने से उनकी मनोकामना भी पूर्ण होगी। दूसरा स्थान गुप्त गोदावरी। यह जगह गुफाओं का एक जोड़ा है जिसमें एक छोटा प्रवेश द्वार भी है जिसके माध्यम से कोई मुश्किल से गुजर सकता है। दूसरी गुफा से जल धाराओं में बहता है जो हमारे घुटनों की लंबाई तक बढ़ सकता है। ऐसा कहा जाता है कि भगवान राम और लक्ष्मण ने एक बार अपनी गुप्त बैठकें की थीं। तीसरा स्थान रामघाट चित्रकूट के सबसे लोकप्रिय पर्यटक आकर्षणों में से एक है। मंदाकिनी नदी के किनारे का शांत घाट वह जगह है जहां भगवान राम, सीता और लक्ष्मण प्रसिद्ध कवि तुलसीदास के सामने प्रकट हुए थे और वे नदी के किनारे बैठकर रामचरितमानस लिखते थे। रामघाट चित्रकूट में सभी धार्मिक गतिविधियों का केंद्र और सबसे लोकप्रिय स्नान घाट है। चौथा स्थान हनुमान धारा एक कुंड में भगवान हनुमान के देवता पर गिरने वाले पानी की एक धारा है और इस क्षेत्र में लंगूर हैं। हनुमान धारा उस झरने का नाम है जो एक चट्टान से निकला था। जब भगवान राम ने लंका जलाने से लौटने के बाद अपनी पूंछ में लगी आग को बुझाने के लिए इस स्थान पर आए हनुमान को शांत करने के लिए एक तीर चलाया था। पांचवा स्थान सती अनुसुईया की कहानी के अनुसार जब उन्होंने पवित्र त्रिमूर्ति ब्रह्मा, विष्णु और महेश्वर पर कुछ विशेष जल छिड़का और इससे उनके अवतार हुए। यह भी कहा जाता है कि अनुसुईया ने अकाल को समाप्त करने के लिए भगवान की स्तुति करने के लिए ईमानदारी से समर्पण की पेशकश की और इस प्रकार शहर को मंदाकिनी नदी का आशीर्वाद मिला।